नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ ऐसे सवालों के बारे में जो कि quality engineer के इंटरव्यू में बार बार पूछे जाते हैं। इस वीडियो में हम इन सब टॉपिक को कवर करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। हम लोग बात कर रहे हैं क्वालिटी की, तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे आखिर क्वालिटी होती क्या है, इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं हम। उसके बाद बात करेंगे थ्री एम और फोर एम के बारे में। थ्री एम और फोर एम क्या होता है इस वीडियो में जानेंगे। वेरिएबल डिफेक्ट और एट्रीब्यूट डिफेक्ट क्या होते हैं, रिलायबिलिटी क्या होती है, क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल के बीच में अंतर क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। लिस्ट काउंट क्या होता है, इसको कैसे निकालते हैं ये भी हम देखेंगे। जी डी एन टी यानी ज्योमेट्रिकल डायमेंशनिंग एंड टॉलरेंसी के बारे में भी हम बात करेंगे और कुछ और टॉपिक हैं उनको हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इसमें क्वेश्चंस होंगे, उनका हम आंसर देखेंगे और उसके साथ ही उससे रिलेटेड जो फैक्ट होंगे मैं आपको बताऊंगा, ताकि आपको जो है उससे रिलेटेड एक्स्ट्रा नॉलेज हो और उस तरह से एक क्वेश्चन में आपके कई सारे आंसर मिल जाएंगे। ये जो इस सीरीज का पहला पार्ट है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, इनको एक वीडियो में कवर नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसके कई सारे पार्ट आएंगे। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक और देखिए आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हम लोग बात कर रहे हैं क्वालिटी की, तो सबसे पहले जान लेते हैं आखिर क्वालिटी होती क्या है, इसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पे दो डिफिनीशन दिए हुए हैं, दोनों आप देख सकते हैं। मैं इसको समझा देता हूँ। तो जब भी हम क्वालिटी चेक करते हैं तो किसी प्रोडक्ट या किसी सर्विस की क्वालिटी चेक करते हैं तो वो जो प्रोडक्ट है वो जिस कार्य के लिए बना है उसको वो कितने अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रहा है, उसको जो है उसकी हम क्वालिटी बोलते हैं। यानी उसकी जो डिग्री ऑफ एक्सीलेंस है परफॉर्मेंस की, वो कितनी हाई है, कितनी अच्छी है, उसी से उसकी क्वालिटी जो है डिफाइन होती है। और क्या जो हमारा प्रोडक्ट है वो कस्टमर के रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर पा रहा है, अगर वो फुलफिल नहीं कर पा रहा है तो हम कहेंगे इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। अगर वो बहुत ही अच्छे से कस्टमर के रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर पा रहा है तो हम कहेंगे इस प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी है, यानी कस्टमर के रिक्वायरमेंट को मीट कर रहा है। तो इस तरह से कुछ आप समझ सकते हैं, बाकी आप डेफिनेशन देख सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो क्वालिटी के बारे में हमको याद रखना चाहिए, वो भी हम देख लेते हैं। क्वालिटी जो होती है वो बेसिकली डिपेंड करती है जो आपका प्रोसेस है, जिस प्रोसेस से होके वो प्रोडक्ट बन रहा है, आखिर उस प्रोसेस की क्वालिटी क्या है। अगर प्रोसेस की क्वालिटी अच्छी है तो आपका जो है प्रोडक्ट ऑटोमेटिक अच्छा होगा। और प्रोसेस जो है वो डिपेंड करता है फोर एम पे। फोर एम यानी मेन मेथड मटेरियल मशीन, ये जो हमारे होते हैं फोर एम। अगर आपका मेन यानी जो है आपका लेबर है, स्किल है, वो अच्छे तरीके से काम कर रहा है, इफिशियंसी उसकी अच्छी है, तो वो हमको एक सही जो है रिजल्ट देगा। ऐसा भी होता है जब आपके पास सारे रिसोर्स अवेलेबल होते हैं, लेकिन केवल एक गलत मेथड की वजह से, गलत तरीके की वजह से आपका प्रोडक्ट या सर्विस ख़राब हो सकती है। तो दूसरा आपका मेथड अच्छा होना चाहिए।
तीसरा जो है मटेरियल, मटेरियल आपका जो है, जो हमारे स्टैंडर्ड है उनको मीट करना चाहिए, तो ये मटेरियल भी काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। चौथा है हमारा जो है मशीन। जैसा कि हम लोग जानते हैं मशीन जो है एक बेसिक नीड है किसी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए, तो मशीन भी आपका सही होना चाहिए, मेंटेनेंस में होना चाहिए, प्रॉपर क्लीनिंग होनी चाहिए उसकी, तो ये सारी जो है चीज़ें होती हैं। तो ये जो होता है फोर एम। एक और यहाँ पे पॉइंट है, आप देख सकते हैं जो जोसेफ एम जुरान है, इनको जो है हम क्वालिटी गुरु के नाम से जानते हैं। अब देखते हैं कि एक गुड क्वालिटी और एक बैड क्वालिटी का क्या इफेक्ट पड़ता है हमारे ऑर्गेनाइजेशन पे, हमारे जो है एम्प्लॉयज़ हैं उन पे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्वालिटी के बेनिफिट की। क्वालिटी अगर अच्छी है तो कस्टमर सेटिस्फेक्शन आपका अच्छा मिलेगा, कस्टमर से रिलेशन आपका अच्छा बना रहेगा। जब क्वालिटी अच्छी होती है तो हमारा प्रोडक्ट या सर्विस क्या होता है, रिलायबल होता है, यानी वो लॉन्ग टर्म में जिस फंक्शन के लिए बना उस फंक्शन को अच्छे से परफॉर्म करता है। जिस ऑपरेशन के लिए बना होता है उसकी इफिशियंसी बेटर होती है, प्रोडक्टिविटी हमारी बढ़ती है और हमको जो है प्रॉफिट होता है। और जो हमारे वर्कफोर्स होते हैं, जो हमारे एम्प्लॉय होते हैं, उनका जो है मोराल बढ़ता है। अगर क्वालिटी अच्छी होती है तो कस्टमर से रिलेशन अच्छा रहता है। तो जैसे कंपनी ग्रोथ करती है तो उसके साथ साथ उसके एम्प्लॉय भी ग्रोथ करते हैं, तो इस तरह से उनका मोराल बढ़ा रहता है। और हमारा वेस्ट कम होता है। अगर अच्छी क्वालिटी होती है, सही तरीके से काम होता है तो उसमें हमारा कॉस्ट बचता है। क्वालिटी अच्छी होती है तो हमको बहुत ज़्यादा इंस्पेक्शन, बहुत ज़्यादा गेजिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस हम सैम्पलिंग कर लेते हैं तो हमारा जो है काम चल जाता है। प्रोसेस इंप्रूव होता है इससे, इससे मार्केट वैल्यू बढ़ती है, मार्केट शेयर बढ़ता है हमारी कंपनी का, और इससे जो है एक पॉजिटिव वर्किंग इन्वायरमेंट बना रहता है कंपनी में, हैप्पीनेस और प्रॉस्पेरिटी होती है, और इससे जो है एक बेटर क्वालिटी सभी लोग जी पाते हैं। अगर पुअर क्वालिटी के डिसएडवांटेज के बारे में बात करें तो हमारा जैसे लो कस्टमर सेटिस्फेक्शन होता है, प्रोडक्टिविटी कम होती है, सेल कम होता है तो हमको प्रॉफिट कम होता है, मोराल जो है वर्कफोर्स का नहीं बढ़ता है, अच्छे तरीके से काम नहीं होता है, इसमें रिवर्क ज़्यादा करना पड़ता है जिसे ह्यूमन रिसोर्स ज़्यादा लगते हैं, मटेरियल वेस्ट ज़्यादा होता है, लेबर ज़्यादा लगते हैं, तो इस तरह से कॉस्ट हमारी बढ़ जाती है। हाई इंस्पेक्शन कॉस्ट आती है, शिपिंग में डिले होता है, रिपेयर कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है। जैसे क्वालिटी पुअर होती है तो हमारे जो है सेल्स नहीं होते हैं तो हमको इन्वेंट्री रखनी पड़ती है तो उसकी कॉस्ट ज़्यादा आती है और मटेरियल का वेस्टेज ज़्यादा होता है। कभी-कभी इंटरव्यू में ये भी पूछा जाता है कि नॉलेज और स्किल में क्या अंतर होता है। तो नॉलेज जो हम गैदर करते हैं वो थ्योरेटिकल नॉलेज होता है, यानी हम किताबों से पढ़ के जो है वो नॉलेज को एक्वायर करते हैं, जबकि जो स्किल होता है वे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से आता है। जब हम ग्राउंड पे काम करते हैं, इंडस्ट्री या कंपनी में काम करते हैं, कहीं कुछ सीखते हैं, तो उससे जो है हम स्किल्ड होते हैं। तो ये जो है नॉलेज और स्किल के बीच में अंतर होता है। अब बात करते हैं रिलायबिलिटी के बारे में। रिलायबिलिटी क्या होती है? कोई प्रोडक्ट या सर्विस जो होती है वो किसी पर्टिकुलर जो है फंक्शन के लिए मैन्युफैक्चर या डिजाइन किया जाता है। तो कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस जिस फंक्शन के लिए बनी है वो उसको कितने अच्छे तरीके से, कितने लॉन्ग टर्म में अच्छे से परफॉर्म करती है, उसको हम क्या बोलते हैं? रिलायबिलिटी। सपोज करिए हमारे पास कोई प्रोडक्ट है जिसकी लाइफ टाइम है टेन ईयर, लेकिन अगर वो पाँच या छः साल ही चलता है तो हम कहेंगे ये प्रोडक्ट जो है रिलायबल नहीं है। अगर वो अपने फंक्शन को प्रॉपर तरीके से टेन ईयर या नाइन ईयर तक भी परफॉर्म करता है तो हम कहेंगे इसकी रिलायबिलिटी अच्छी है। अगला जो क्वेश्चन है, कभी कभी पूछ दिया जाता है कि क्वालिटी कंट्रोल और क्वालिटी एश्योरेंस के बीच में क्या डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे जो बेसिक डिफरेंस होता है क्यूए और क्यूसी में, उसको हम देखेंगे। इसके ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो ला देंगे जिसमें हम चार्ट के द्वारा समझेंगे कि क्यूए और क्यूसी के बीच में अंतर क्या होता है। फिलहाल यहाँ पे जो बेसिक अंतर होता है वो आप समझ लीजिए। अगर क्यूए की फुल फॉर्म की बात करें तो होता है क्वालिटी एश्योरेंस। एश्योरेंस से आप समझ सकते हैं इसके मीनिंग में ही छुपा है कि इसका मतलब क्या होता है। एश्योरेंस का मतलब होता है किसी चीज़ को जो है पहले सुनिश्चित कर देना। तो जब भी हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो उससे पहले हम उसका डिजाइन बनाते हैं, उसके ऊपर एनालिसिस करते हैं कि इसमें क्या परेशानियां आ सकती हैं, किस तरह के जो है डिफेक्ट या किस तरह के एरर आ सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए पहले ही हम ये सुनिश्चित कर देते हैं कि जो डिफेक्ट है या एरर आ रहा है वो मिनिमम से मिनिमम आए। इसको पूरी तरह से आप एलिमिनेट तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप इसको जो है एक मिनिमम जो है पॉइंट तक ले जा सकते हैं। तो पहले ही हम कुछ इस तरह के स्टेप फॉलो करते हैं कि ताकि जो हमारा डिफेक्ट है या प्रोसेस जो है हमारा उसमें जो परेशानियां आती हैं वो कम से कम आए। यानी हम पहले उसको क्या करते हैं, एश्योर कर लेते हैं। ठीक, क्वालिटी एश्योरेंस जो होता है एक प्रिवेंटिव प्रोसेस होता है। अब हम बात करते हैं क्वालिटी कंट्रोल की। सपोज करिए हमने प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर किया, उसके बाद से हमारा जो है डिफेक्ट आ गया, बहुत सारे एरर आ रहे हैं, तो उन सब एरर को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चर हो जाने के बाद, कैसे हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे हम क्वालिटी को इम्प्रूव और कर सकते हैं, उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, क्वालिटी कंट्रोल बोलते हैं। तो क्वालिटी कंट्रोल जो है एक रिएक्टिव प्रोसेस है, यानी जब हमारा डिफेक्ट आ जाता है तो उसके बाद जब हम रिएक्ट करते हैं, जो हम स्टेप लेते हैं उसको कम करने के लिए, उसको हम बोलते हैं क्वालिटी कंट्रोल। तो I hope एक बेसिक डिफरेंस आपको क्यूए और क्यूसी के बीच में समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट और एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली दो तरह के इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एक होता है वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट और दूसरा आपका होता है एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट। इनके बीच में अंतर क्या होता है ये भी हम देख लेते हैं। जो वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है वो हमको जो वैल्यू शो करता है, मेजरमेंट के बाद हमको एक न्यूमेरिकल वैल्यू मिलती है, तो उस इंस्ट्रूमेंट को हम क्या कहेंगे, वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट। यानी जो इंस्ट्रूमेंट हमको न्यूमेरिकल वैल्यू देता है मेजरमेंट के बाद, उसको हम क्या कहेंगे, वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट। जैसे कि हमारा उसमें होता है vernier caliper, micrometer, height gauge और सारे इंस्ट्रूमेंट आते हैं इसके अंतर्गत। दूसरा है हमारा एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट। ये इंस्ट्रूमेंट क्या करता है, हमको जो है न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं देता है। इसमें जो आपके सारे गेज होते हैं वो आ जाते हैं, जैसे प्लग गेज हो गया आपका, थ्रेड रिंग गेज हो गया आपका, स्पेशल प्लग गेज हो गया, थ्रेड प्लग गेज हो गया, स्नैप गेज हो गया। तो ये सारे इंस्ट्रूमेंट जो है एट्रीब्यूट इंस्ट्रूमेंट के अंतर्गत आते हैं, जो हमको डायरेक्ट न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं देते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है हमारा, what is G D N T. सबसे पहले हम इसके फुल फॉर्म के बारे में जान लेते हैं। जी डी एन टी का मतलब होता है ज्योमेट्रिकल डायमेंशनिंग एंड टॉलरेंसिंग। इसके तहत हम जो क्या करते हैं, जो हमारे इंजीनियरिंग ड्राइंग्स होते हैं उनमें जो टॉलरेंस होते हैं उनको हम डिफाइन करते हैं। बेसिकली जी डी एन टी क्या होता है, एक ग्रुप ऑफ सिंबल्स होता है जिसका हम यूज करते हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग में डिफरेंट टाइप्स के जो है टॉलरेंस को शो कराने के लिए। जी डी एन टी को डेवलप किया है American society of mechanical engineers ने, तो ये आपको याद रखना है, कभी आप कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा। काफ़ी बार जो है हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि जी डी एन टी को जो है I S O ने डेवलप किया होगा, लेकिन इसको डेवलप किया है ए एस एम ई ने। जी डी एन टी को क्यों क्रिएट किया गया? ताकि हम डिजाइन के बाद जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं प्रोडक्ट का, उनकी जो है मेटिंग अच्छे से हो, उनकी असेंबली अच्छे से हो, उनकी क्वालिटी अच्छी हो और हमारा जो है कॉस्ट जो है कम आए। अब हम देख लेते हैं उन सिंबल्स को जो जी डी एन टी में यूज होते हैं। तो ये आप देख सकते हैं जो जी डी एन टी में सिंबल यूज होते हैं वो जो बेसिक सिंबल हैं, यहाँ पे टोटल चौदह जो है सिंबल हैं जो कि जी डी एन टी में यूज होते हैं। पहला आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो स्ट्रेट लाइन है ये हमको स्ट्रेटनेस शो कराती है। दूसरा जो सिंबल है ये आपका फ्लैटनेस शो करता है। तीसरा जो सिंबल है ये आपका सर्कुलरिटी शो करता है। चौथा जो सिंबल है इससे हम सिलेंड्रिसिटी को शो कराते हैं। पांचवा आप सिंबल जानते ही होंगे परपेंडिकुलरिटी का है। उसके बाद आप पैरेललिज्म का सिंबल यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद ये जो है एंगुलरिटी का सिंबल है। ये जो है प्रोफाइल ऑफ लाइन इसे हम शो कराते हैं और इससे हम प्रोफाइल ऑफ सरफेस शो कराते हैं। अगला जो है ये जो है पोजीशन हमारा शो करता है, इससे हम जो है सर्कुलर रन आउट शो कराते हैं और डबल एरो से हम जो है टोटल रन आउट शो कराते हैं। अगला जो सिंबल है इससे हम कंसेंट्रिसिटी शो कराते हैं और जो लास्ट है इससे हम सिमेट्रिसिटी शो कराते हैं। तो ये जो सारे सिंबल हैं ये आपको ड्राइंग में देखने को मिलेंगे। और कुछ ऐसे सिंबल भी हैं जिनको हम मॉडिफायर के नाम से जानते हैं। इनका भी यूज हम जो है डिफरेंट टाइप के टॉलरेंस को डिफाइन करने के लिए करते हैं। इसको भी हम देख लेते हैं। पहला जो सिंबल है आपका सर्किल में जो यल होता है इससे हम शो कराते हैं लीस्ट मटेरियल कंडीशन, और जो सर्किल में यम है इससे हम शो कराते हैं मैक्सिमम मटेरियल कंडीशन, और इससे हम शो कराते हैं टेंजेंट प्लेन। सर्किल में पी से हम शो कराते हैं प्रोजेक्टेड टॉलरेंस जोन, एफ से फ्री स्टेट, और ये जो है डायमीटर का सिंबल है। ठीक है, अगर आपको जानना है एलएमसी और एमएमसी क्या होता है तो उस पर मैंने एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाके देख सकते हैं। कुछ और एडिशनल सिंबल्स हैं, इनको भी देख लीजिए। ये जो डायमेंशन ओरिजिन शो करता है, ये जो काउंटर बोरिंग शो करता है, काउंटर सिंक, इससे हम डेप्थ शो कराते हैं, इससे जो है ऑल राउंड हम, ये जो है बिटवीन शो कराता है, इससे टारगेट पॉइंट हम शो कराते हैं, इससे हम कॉनिकल टेपर शो कराते हैं, इससे हम स्लोप शो कराते हैं, और ये जो है स्क्वायर का सिंबल है। कैपिटल आर से हम जो है रेडियस शो कराते हैं, एस आर शो करता है स्फेरिकल रेडियस को, और ये सिंबल शो करता है स्फेरिकल डायमीटर को। सी आर से हम शो कराते हैं कंट्रोल्ड रेडियस, और एस टी से हम शो कराते हैं स्टेटिस्टिकल टॉलरेंस को, और स्क्वायर में डबल सेवन से हम शो कराते हैं बेसिक डायमेंशन, और इससे हम शो कराते हैं रेफरेंस डायमेंशन, और फाइव एक्स हमारा शो करता है प्लेसेस को। तो ये जो है कुछ एडिशनल सिंबल्स हैं। और जी डी एन टी के सिंबल्स को या जो मॉडिफायर्स हैं उनको हम कैसे यूज करते हैं, तो इस तरह से ड्राइंग में हमारा फीचर कंट्रोल फ्रेम होता है जिसमें हम जो है इस तरह के सिंबल का यूज करते हैं कुछ इस तरह से। जी डी एन टी की हमने बात कर ली। अब हम बात करते हैं कि आखिर डेटम क्या होता है। तो डेटम क्या होता है, एक रेफरेंस पॉइंट होता है जहाँ से हम किसी चीज़ का मेजरमेंट करते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ड्राइंग दी हुई है और ये जो है आपका परपेंडिकुलरिटी का यहाँ पे सिंबल है। तो यहाँ पे दिया गया डेटम ए से ये जो सरफेस है ये क्या है, परपेंडिकुलर है, और जो परपेंडिकुलरिटी का हमारा टॉलरेंस है वो है पॉइंट जीरो थ्री। ये हमारा हो गया डेटम और इसे सरफेस 90 डिग्री पे होना चाहिए और यहाँ पे आपका टॉलरेंस भी दिया हुआ है, यानी 90 डिग्री से पॉइंट जीरो थ्री ये कम हो सकता है या ज़्यादा हो सकता है, ठीक। और यहाँ पे तीन तरह के जो है डेटम होते हैं, प्राइमरी डेटम, सेकेंडरी डेटम और टर्शियरी डेटम। तो ये भी आपको याद रखना है। जैसा कि हमने बात किया एट्रीब्यूट और वेरिएबल इंस्ट्रूमेंट के बारे में, अब हम बात कर लेते हैं एट्रीब्यूट और वेरिएबल डिफेक्ट क्या होते हैं उनके बारे में। तो कभी भी आपसे पूछा जाए एट्रीब्यूट और वेरिएबल डिफेक्ट में क्या अंतर होता है, तो आप इन पॉइंट को मेंशन कर सकते हैं। तो पहला जो पॉइंट है हमारा एट्रीब्यूट डिफेक्ट में कि जो एट्रीब्यूट डिफेक्ट होता है उसको हम क्वांटिफाई नहीं कर सकते हैं, यानी हम उसको एक न्यूमेरिकल वैल्यू में शो नहीं करा सकते हैं। वहीं जो वेरिएबल डिफेक्ट होता है उसको हम क्वांटिफाई कर सकते हैं, उसको हम जो है न्यूमेरिकल वैल्यू में शो करा सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल में देखें एट्रीब्यूट डिफेक्ट का, तो जो स्क्रैच होता है, लाइन मार्क होता है, डस्ट होता है, डेंट होता है, क्रैक होता है, ये सारे जो है एट्रीब्यूट डिफेक्ट के अंदर आते हैं। और अगर हम बात करें वेरिएबल डिफेक्ट की, तो इसमें लेंथ, विड्थ, डायमीटर, हाइट, ये सारे जो है डायमेंशन आते हैं। जैसा कि लेंथ, विड्थ, डायमीटर, इन सबको हम मेजर कर सकते हैं, एक न्यूमेरिकल वैल्यू इनकी प्राप्त कर सकते हैं। वहीं हम जो है scratch, line mark, dust, crack, इनको हम मेजर नहीं कर सकते हैं, इनको हम जो है विजुअली चेक कर सकते हैं। तो ये जो होता है एट्रीब्यूट और वेरिएबल डिफेक्ट में अंतर होता है। इसी चीज़ से रिलेटेड एक और कॉन्सेप्ट है कि एट्रीब्यूट और वेरिएबल इंस्पेक्शन क्या होता है। तो सेम वही हो जाएगा कि अगर हम ऐसा इंस्पेक्शन करते हैं जिसमें हमको एक न्यूमेरिकल वैल्यू मिलती है तो उस इंस्पेक्शन को हम क्या कहेंगे, वेरिएबल इंस्पेक्शन। अगर इंस्पेक्शन में हमको न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं मिलती है तो उस इंस्पेक्शन को हम क्या कहेंगे, एट्रीब्यूट इंस्पेक्शन। तो ये भी एक पॉइंट है, आप देख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि लीस्ट काउंट क्या होता है। जैसा कि हमसे इंटरव्यू में काफ़ी बार पूछा जाता है कि लीस्ट काउंट क्या होता है किसी भी इंस्ट्रूमेंट का। ज़्यादातर आपसे पूछा जाता है कि वर्नियर या माइक्रोमीटर का हम लीस्ट काउंट कैसे निकालते हैं। कई बार आपको फार्मूला लिख के बताना पड़ता है, लिख के दिखाना पड़ता है। तो कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो स्मॉलेस्ट वैल्यू मेजर कर सकता है उसी चीज़ को उसका लीस्ट काउंट कहते हैं। यानी सबसे कम वैल्यू जो वो इंस्ट्रूमेंट मेजर कर सकता है उसको हम क्या कहते हैं, लीस्ट काउंट बोलते हैं। अब यहाँ पे हमने बात की वर्नियर और माइक्रोमीटर का, तो इनका लीस्ट काउंट क्या होता है उनके बारे में देख लेते हैं और इसको कैसे निकालते हैं।
अगर हम बात करें वर्नियर की, तो सबसे पहले वर्नियर को आप यहाँ पे ध्यान से देखिए। इस स्केल को हम बोलते हैं मेन स्केल और ये जो स्केल होता है इसको हम बोलते हैं वर्नियर स्केल। तो जो वर्नियर जो है काम करता है वो काम करता है दो स्केल के डिफरेंस के प्रिंसिपल पे। वहीं जो हमारा माइक्रोमीटर होता है वो काम करता है नट और स्क्रू पे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं वर्नियर के लीस्ट काउंट की। तो वर्नियर के लीस्ट काउंट का फॉर्मूला होता है smallest division on main scale divided by total number of division on vernier scale. तो इनका रेशियो होता है, अगर हम बात करें स्मॉलेस्ट डिवीजन क्या होता है मेन स्केल का, तो वो आपका हो जाता है एक एम एम। वहीं अगर हम वर्नियर स्केल में बात करें कितने डिवीजन होते हैं, तो वर्नियर स्केल पे टोटल जो डिवीजन होता है वो 50 का होता है। यहाँ पे आप देखेंगे जीरो से एक के बीच में आपको फाइव जो है डिवीजन मिलेंगे, क्योंकि ये 10 पॉइंट तक है तो ये फाइव इंटू टेन करेंगे तो आप यहाँ पे टोटल डिवीजन आपको 50 मिल जाएगा। तो इस तरह से आपका आ जाएगा point zero two M M, जो कि लीस्ट काउंट होता है मैनुअल वर्नियर कैलिपर का। अब हम बात कर लेते हैं माइक्रोमीटर का। तो माइक्रोमीटर का जो लीस्ट काउंट होता है, सबसे पहले हम जान लेते हैं पिच क्या होता है। जब हम इस जो है सर्कुलर स्केल को रोटेट करते हैं तो वो उसका एक रोटेशन क्या होता है, पिच बोलता है, और वो एक रोटेशन कितने का होता है, पॉइंट फाइव का होता है। तो इस तरह से माइक्रोमीटर के लीस्ट काउंट का फॉर्मूला होता है pitch of micrometer divided by total number of division on circular scale. तो यहाँ पे सर्कुलर स्केल पे भी 50 डिवीजन आपके होते हैं, तो इस तरह से हो जाएगा पॉइंट फाइव यानी जो आपका पिच होता है डिवाइडेड बाई फिफ्टी। तो इस तरह से इसका लीस्ट काउंट आ जाएगा पॉइंट जीरो वन एम एम यानी दस माइक्रोन। तो ये जो है हमारे मैनुअल माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट होता है। तो इस तरह से हमने निकाला जो है लीस्ट काउंट। तो इस तरह से मैनुअल वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट होता है point zero two M M यानी बीस माइक्रोन, और डिजिटल वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट होता है पॉइंट जीरो वन यानी दस माइक्रोन, और मैनुअल माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट होता है point zero one M M यानी दस माइक्रोन, और डिजिटल माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट होता है point zero zero one M M यानी एक माइक्रोन। तो जैसा कि हमने बात किया लीस्ट काउंट की और उसको कैसे निकालते हैं वो भी देखा। तो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रूमेंट के लीस्ट काउंट दिए गए हैं, इनको वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं या फिर अपनी सुविधा के लिए इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। दोस्तों अभी हमने बात की थी फोर एम की, अब हम देख लेते हैं थ्री एम क्या होता है। तो थ्री एम बेसिकली यहाँ पे डिनोट करता है तीन तरह के वेस्टेज को। इसको हम एक एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं। पहले एम का मतलब होता है मुदा यानी वेस्ट। ये यहाँ पे असेंबली लाइन है, ये आप देख सकते हैं फोटो में। हमको यहाँ पे सपोज करिए दस मैन पावर चाहिए, लेकिन हमारे पास मैन पावर है उस असेंबली लाइन पे बारह या तेरह। उस कंडीशन में क्या होता है, जो हमारे पास रिसोर्स अवेलेबल है वो रिक्वायर्ड से ज़्यादा है, तो यहाँ पे मैन पावर का वेस्ट होता है, तो इस कंडीशन को हम मुदा कहते हैं। दूसरा यम का मतलब होता है मुरी यानी ओवरबर्डन।
इस एग्जाम्पल को फिर लेते हैं। इस कंडीशन में क्या होता है, जो हमको मैन पावर रिक्वायर्ड है उससे जो है कम हमारे पास अवेलेबल होता है मैन पावर, तो उसको हम मूरी कहते हैं। हमको चाहिए दस मैन पावर, लेकिन हमारे पास अवेलेबल हैं सात आठ, तो उस समय में क्या होता है, मैन पावर पे बर्डन ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं मूरी। तीसरा एम का मतलब होता है मूरे, यानी इनकंसिस्टेंसी या अनइवननेस। इस कंडीशन में क्या होता है, जितने हमको मैन पावर या रिसोर्स की ज़रूरत है तो उसे हमारे पास कभी कम अवेलेबल होता है, कभी ज़्यादा अवेलेबल होता है, तो ये जो है कंसिस्टेंसी नहीं होती है। इसी एग्जांपल को फिर से समझते हैं। हमको दस मैन पावर चाहिए, लेकिन हमारे पास कभी अवेलेबल है पाँच या छः, कभी बारह या तेरह, कभी सात या आठ, तो इस तरह से जो है एक कंसिस्टेंसी नहीं है, तो इस कंडीशन को हम मूरा बोलते हैं। इसी से मिलता जुलता अगला वर्ड है, इसको हम समझ लेते हैं कि जो लीन मैन्युफैक्चरिंग होता है, जिसमें हम वेस्टेज को रिड्यूस करने पे ज़्यादा फोकस करते हैं, उसमें कितने तरह के वेस्ट होते हैं। तो लीन मैन्युफैक्चरिंग में बेसिकली सात तरह के मुद्दा होते हैं, यानी सात तरह के आपके वेस्ट होते हैं। पहला है आपका मुद्दा ऑफ ओवर प्रोडक्शन, यानी हमारे पास जब प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो उस केस में भी वेस्ट होता है। दूसरा है हमारा मुद्दा of process itself over processing, यानी जितने हमको प्रोसेस रिक्वायर्ड है अगर हम उससे ज़्यादा प्रोसेसिंग करते हैं, ओवर प्रोसेसिंग करते हैं, तो उस कंडीशन में भी हमको वेस्ट देखने को मिलता है। तीसरा है हमारा मुद्दा ऑफ इन्वेंट्री स्टॉक्स। हमारे पास बहुत ज़्यादा इन्वेंट्री है, बहुत ज़्यादा स्टॉक है, तो उसको मेंटेन करने के लिए भी हमको कास्ट चाहिए होता है, मैन पावर चाहिए होता है, तो उस कंडीशन में भी वेस्ट होता है। चौथा है हमारा मुद्दा ऑफ ट्रांसपोर्ट। अगर आपके पास एक प्रॉपर लॉजिस्टिक प्लान नहीं है, एक प्रॉपर लॉजिस्टिक सिस्टम नहीं है, तो आपको ट्रांसपोर्टेशन में भी जो है वेस्टेज देखने को मिलता है। पांचवा है आपका मुद्दा ऑफ वेटिंग। कई दफ़ा ऐसा कंडीशन आता है कि जब हमारे मैन पावर, हमारे लेबर को या हमारे कस्टमर को वेट करना पड़ता है, तो इस कंडीशन में भी क्या होता है, टाइम का वेस्ट होता है। छठा है हमारा मुद्दा ऑफ मोशन। जितना हमको मूवमेंट चाहिए, अगर हम उससे ज़्यादा जो है मूवमेंट करते हैं, ओवर मोशन करते हैं, चाहे वो मशीन का हो, मैन पावर का हो या किसी भी चीज़ का हो, तो उस कंडीशन में भी हमको टाइम का लॉस होता है, मैन पावर का लॉस होता है, तो ओवर मूवमेंट में भी हमको लॉस देखने को मिलता है। सातवां है यहाँ पे मुद्दा ऑफ डिफेक्ट। जब हम प्रोडक्शन करते हैं तो हमारे सारे पार्ट तो जो है सही सही बनते नहीं हैं, बहुत सारे पार्ट हमारे डिफेक्टिव होते हैं जिनमें कुछ ना कुछ जो है एरर होता है, तो उस कंडीशन में भी हमारा लॉस होता है। तो I hope आपको ये थ्री एम और जो है ये सेवन मुद्दा जो है समझ में आ गया होगा। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। तो वीडियो कैसा लगा है आपको ज़रूर बताइए। अगर।